असुया यहने दोशद रिष्टी रखना उसको समस्कृत शब्द है असुया कहते हैं और वो भी कैसे किस प्रकार की दोशद रिष्टी गुनेश दोशद अर्शनम जो अच्छा है उसमें दोशद देखना उसको असुया कहते है तो इस प्रकार की दृष्टी कभ होती है जब इर्शा वगएर होती है तब अस्वस्थ मन रहता है विक्षिप्त रहता है दुखी रहता है या तो इर्शा ग्रस्थ है मन तो फिर अच्छाई में भी वो बुराई देखे उसको असुया कहते हैं तो ऐसा व्यक्ती हमेशा दुखी रहता है और किसी को सुखी देखे सुखी नहीं हो सकता तो उसका दुख बढ़ाना चाहेगा अपने आपका तो सबको दुखी करें तो ये दोश से जो ग्रस्थ है दोश दर्शन करें ऐसे व्यक्ती को नहीं बताना अनसुया की आवशक्ता है, जहां असुया नहीं हो, दिव्यता देखने की एक आक्षांक्षा हो, और फिर वो अतनी दिरिष्टी प्रसारे, ऐसे व्यक्ति को, क्या होगा, ब्रह्मा, विष्णु, महेश्वर भी उत्पन होंगे, अनसुया का प्राप्त जल है, भी गुरु दोष दिरिष्टी दवर्नी, she went straight for the spiritual and she got her answers, everything, she could deal with any situation so correctly, so love that, we need it,